इसका नाम क्या है? नमस्ते प्रनाम, आज हम इसको कमर में इंजेक्शन लगाने वाले हैं तो आप भी चीख सकते हैं कि कमर में इंजेक्शन कैसे लगाया जाता है तो आईए हम सबसे पहले इंजेक्शन को लोड कर लेते हैं तो यहां जो मेरा injection है और इसको हम लगाने वाले हैं देख सकते हैं कि यह जो है वहां लगभग साथ महिना का बच्चा है और इसको हम injection लगाने वाले हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो है इंजेक्शन निकल चुका है और यहाँ जो है मैं लोड कर लूँगा इसको यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो इंजेक्शन है वहाँ निकल चुका है और इसको हम इंजेक्शन को लोड कर लेंगे तो इंजेक्शन को लोड करने से पहले इसको हम तोर लेते हैं यह जो है मेरा इंजेक्शन है और इसको लगाना है यहां पर देख सकते हैं बच्चा जो अभी है वहां खेला रहा है और इसको हम इंजेक्शन लगाएंगे तो यह रोएगी तो यहां पर देख सकते हैं मेरा इंजेक्शन जो है वहां तूट यहां पर जो मेरा है इंजेक्शन लोड हो चुका है और इस भूगा को हम इंजेक्शन देने वाला है तो यहां पर देख सकते हैं कि इस परकार से जो है वहां इंजेक्शन लोड कर लिए है इंजेक्शन देते वक्त ध्यान में रहना चाहिए कि अगर इसमें बवल्स है तो ब तो इसके लिए हम सबसे पहले बवल्स को पास कर लेंगे और क्या करेंगे कि जब आई-एम जो इंजेक्शन होता है वहां फेसेंट पो 90 डिग्री के इंगल पर लगाया जाता है तो इसको हम 90 डिग्री के इंगल पर लगायेंगे यहां पर देख सकते हैं कि बच्चा जो किस कि इंजेक्शन देंगे वहां पे जो हम फैटकी सहल से उसको साफ कर लेगे ताकि कोई इंफेक्शन ना हो और कोई परोशानी ना हो तो यहां पर देख सकते हैं कि बच्चा को सबसे पहले ते निचे बाटके तो यहां पर देख सकते हैं कि बच्चा को है बार हो रही है तो दोस्तो अभी तक कि मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन दबा लेंगे ताकि जब भी मैं को वीडियो डालू तो आपको नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त हो सके इसका नाम क्या है यहां पर देख सकते हैं जो बच्चा है और यह जो है ममनी के पास जाएगी थेंक्यू नमस्कार धन्यबाद प्रनाव